वहाँ जाकर के मुझे पता लगा कि पढ़ना और पढ़ाना ये बहुत आसान है, लेकिन बच्चे को सिखाना और बच्चे का सीखना ये बड़ा कठिन कार्य है। उससे पहले जब हम गणित पढ़ाते थे तो एक चौक एंड टॉक मेथड जो था उससे हम जानते थे, कभी सोचा भी नहीं था कि गणित की कोई प्रयोगशाला हो सकती है। उसी समय एक बहुत बड़ी घटना जिसको आप कह सकते हुई कि उत्तराखंड उत्तर प्रदेश से तत्समय में उत्तरांचल नाम, नाम से ही जो है एक पृथक राज्य बना। पृथक राज्य बना तो यहाँ पर हम जिला शिक्षा और प्रशिक्षण संस्थान जो हमारा देहरादून है उसको सचिवालय की बिल्डिंग, जिस पे क्या सचिवालय उत्तराखंड चल रहा है, वो पहले डाइट देहरादून की बिल्डिंग हुआ करती थी। हम लोग वहाँ पढ़ाया करते थे, मेरे जैसे कई शिक्षक वहाँ पढ़ते थे, यानी शिक्षक बनने की प्रक्रिया में थे। जब वहाँ से उठाया जाने लगा डाइट को तो हम लोगों ने बड़ा इस चीज़ का विरोध किया कि भाई केवल शिक्षा के भवनों को ही आप क्यों ले रहे हैं, यहाँ पे बहुत सारे सरकारी भवन हैं, आप उन सरकारी भवनों को ग्रहण कीजिए। तो शिक्षा का एक केंद्र है, यहाँ पे बने बनाए सब चीज़ें हमारे पास है। बड़ा संघर्ष हुआ, मुझे आज भी याद है कि जब हथौड़ा और गैंती फावड़ा लेकर के वहाँ पे ठेकेदार उस बिल्डिंग को, फर्श को तोड़ने आए तो हम सब लोग वहाँ पे दरी बिछाकर बैठ गए, और हम ही नहीं बैठे, शिक्षक ही नहीं बैठे, बल्कि जो वहाँ पे बीटीसी के लोग थे वो भी बैठ गए। और उसके साथ साथ जो पीछे जीजीआईसी राजपुर रोड है उसको भी हटाने की बात थी, जहाँ पे बालिकाएं पढ़ती थी। उस समय जीजीआईसी राजपुर रोड में बारह सौ से ऊपर बालिकाएं थी। ये हुआ कि हम सबको हटा दो, बगल में हमारा आईटीआई था, आईटीआई को तो हटा दिया गया आसानी से। तीन करोड़ में बिल्डिंग बनना बहुत आसान नहीं था, ये लगभग चलता रहा, लेकिन CMAT हमने स्थापित कर दिया था। चुनौती थी इस प्लानिंग की मुख्यतः चार हिस्से थे। पहला हिस्सा था एक्सेस, यानी जिसको हम कहते हैं पहुंच, शिक्षा की पहुंच को कैसे बनाया जाए। नंबर दूसरा हमारे पास कार्य था रिटेंशन, यानी पहुंच के बाद जो बच्चा हमारे पास विद्यालय में आ गया वो बच्चे का ठहराव कैसे, बच्चा ड्रॉप आउट बहुत ज़्यादा होता था। पिथौरागढ़ में जैसे कहते तो वहाँ पे रंग भाषा है जो विलुप्त के कगार पर है, या हम उत्तरकाशी में कहते हैं वहाँ पे बंगानी भाषा है, या हम चमोली और उत्तर उत्तरकाशी में भी वहाँ भोटिया जो भाषाएं हैं, हम देहरादून में कहें तो ये जो हमारी जौनसारी भाषा, इस तरह तमाम तरह की जो लोक भाषाएँ, इन लोक भाषाओं को डाइट नहीं, इनमें साहित्य तैयार करना पहले ही प्रारंभ कर कि हमारी भाषाओं से बच्चे परिचित हो सकें। और आज जो जब NEP में आया तो हम समझते हैं कि लोक भाषा उत्सव के रूप में तमाम तरह की भाषाओं का संरक्षण हम लोग कर रहे हैं। इस तरह की एक नई क्रांति जिसको आप कहते हैं शिक्षा में डिसेंट्रलाइजेशन प्लानिंग, विकेंद्रीकृत नियोजन जिसको हम कहते हैं, शिक्षा में ये प्रारंभ हो गया। और मुझे लगता है कि यही कारण रहा कि आज उत्तराखंड देश के उन अग्रणी राज्यों में है जहाँ पे हर बस्ती विद्यालय की पहुँच में है, यानी विद्यालयों की यहाँ पे अब कोई कमी नहीं है।
मैं Mohan Singh Bisht Barmiqaunl Talks पर आज अपनी जीवन यात्रा, मेरे जीवन की जो संघर्ष रहे हैं और उन संघर्षों से सीख करके जो कुछ भी मैंने आज प्राप्त किया है उसके बारे में एक वार्ता कर रहा हूँ। आप सबका स्वागत करता हूँ। अ, मेरा जन्म सीमांत जनपद चमोली के एक छोटे से गांव कठूड़ में हुआ है, जो चमोली जनपद की जो राजधानी है गोपेश्वर, उसके निकट में गांव है। मेरे पिताजी श्री अवतार सिंह बिष्ट जी एक शिक्षक रहे हैं और उनसे ही मैंने शिक्षा के बारे में बहुत कुछ सीखा, जाना है। मेरी जो प्रारंभिक शिक्षा है वो अपने गांव के प्राथमिक विद्यालय कठोर से प्रारंभ हुई। पिताजी क्योंकि शिक्षक रहे तो उनके साथ मुझे ये सौभाग्य प्राप्त हुआ कि मैं जनपद चमोली के विभिन्न अंचलों में जाकर के शिक्षा मैंने ग्रहण की। जनपद विकासखंड जोशीमठ के बड़ा गांव में मैंने अपनी कक्षा पाँचवीं की परीक्षा पास की। इससे पहले मैं पिताजी के साथ में अपने निकटस्थ गांव सोनला बछेर में भी मैंने शिक्षा ग्रहण की। कक्षा छः में मैं जूनियर हाई स्कूल बछेर में मैंने प्रवेश लिया। वो आज राजकीय इंटर कॉलेज के रूप में, बछेर के रूप में जाना जाता है। तत्पश्चात मुझे ये भी सौभाग्य प्राप्त हुआ कि जो मेरे गांव में वर्तमान में जो इंटर कॉलेज है, राजकीय इंटर कॉलेज टंगसा के नाम से जाना जाता है, मैं उस इंटर कॉलेज के कक्षा छः का जब वो शुरुआत हुई तो एक प्रथम बैच के छात्र के रूप में मैं, मैंने वहाँ पे प्रवेश लिया। तत्पश्चात मैं राजकीय इंटर कॉलेज गोपेश्वर में मैंने कक्षा बारहवीं तक अपनी शिक्षा प्राप्त की। ये विभिन्न मेरे ऐसे पड़ाव रहे हैं जीवन के, जहां मैंने जनपद चमोली में शिक्षा का जो बचपन से ही शिक्षा का जो परिदृश्य है उसको बहुआयामी रूप में देखा है। एक तरफ सीमांत जनपद चमोली का जो सीमांत विकासखंड जोशीमठ में किस तरह से शिक्षा होती है, तब जोशीमठ में इस तरह की सुविधाएं नहीं थी। सड़क मार्ग बहुत ही तंग रहता था और हम कई किलोमीटर पैदल चलकर कई बार बर्फ़ में हम बड़ा गांव तक पहुंचते थे। राजकीय इंटर कॉलेज गोपेश्वर की बात करूं तो ये गीता स्वामी जी की एक कर्मस्थली रही है। राजकीय इंटर कॉलेज गोपेश्वर उस समय जिसमें 1750 के करीब छात्र शिक्षा ग्रहण करते थे। मुझे आज भी याद है कि जब हम गोपेश्वर में कक्षा दसवीं में मैं पढ़ रहा था तो वहाँ पर दो शिफ्ट में विद्यालय चलाया गया और उस दो शिफ्ट में विद्यालय चलने से मेरा गांव जो गोपेश्वर से 10 किलोमीटर दूरी पर था, हम लोग जब आते थे तो एक प्रातः छः बजे से शुरू हो जाता था और 11 बजे तक विद्यालय चलता था। दूसरा शिफ्ट एक बजे से शुरू था। हम लोगों को आने में बड़ी दिक्कत होती थी।
मेरा पहला जो छात्र संघर्ष था यहीं से प्रारंभ हुआ। हम लोगों ने इसका विरोध किया और हमने कहा कि हम एक ही शिफ्ट में करेंगे, हमको विद्यालय बुलाया जाए, क्योंकि सुबह छः बजे आने का आशय ये था, तब बस की सुविधाएं नहीं थी, तो हम लोग साढ़े चार और पाँच बजे वहाँ से चलते थे। मेरे, मुझे ये लगता है कि तत्समय में इंटर कॉलेजों में हड़ताल करना बड़ी एक आ, बात थी, लेकिन अपने अधिकारों के लिए कुछ बच्चों कुछ बच्चों के साथ मिलकर हमने वहाँ पे इसका विरोध किया और वहीं से छात्र संघर्ष भी शुरू होता है। परिणाम ये हुआ कि उस समय जो प्रधानाचार्य थे, मुझे आज भी पता है, मुझे आज भी याद है कि श्री पाथरी जी, जो बहुत उत्कृष्ट अपने लिए अकादमिक रूप से कहें या प्रशासनिक रूप से कहें, बड़े सम्मानित प्रधानाचार्यों में गिने जाते हैं, उन्होंने हमारी बात मानी और हमारा विद्यालय फिर से एक ही शिफ्ट में चलने लगा। उसका परिणाम ये भी हुआ कि इंटर कॉलेज जो गोपेश्वर है वहाँ पे शिक्षकों के अतिरिक्त पद और जो हमारे जो कक्षा कक्ष उनकी वृद्धि हुई है। तत्पश्चात मैंने राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय गोपेश्वर में प्रवेश लिया। प्रवेश लेते ही मैं एक छात्र संगठन से जुड़ा। उस छात्र संगठन में जुड़ने में मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ कि मैं बीएससी प्रथम वर्ष में ही मुझे सचिव पद पे मेरे साथियों ने, जो मेरे साथ के पढ़ने वाले लोग थे, उन्होंने मुझे उम्मीदवार बनाया और सचिव पद का उम्मीदवार उस समय छात्र संघ में होना बड़ी आ, सम्मान का विषय था। मैंने ये चुनाव लड़ा और तत्समय छात्र संघ चुनाव से पहले गैदरिंग होती थी, तो मैंने एक भाषण दिया और मुझे कहते हुए अति प्रसन्नता है कि मेरे साथ जो अन्य जो जो भी प्रत्याशी थे सबकी जमानत जब्त हो गई और मुझे बड़ी बहुमत से बीएससी प्रीवियस में ही छात्रों ने सचिव पद के लिए चुना। मेरे साथ अध्यक्ष पद पे तत्समय जो वर्तमान में हमारे विधायक भी हैं, पूर्व में मंत्री भी रहे हैं, श्री राजेंद्र सिंह भंडारी जी अध्यक्ष रहे और मैं सचिव रहा। विद्यालय समय में केवल छात्र राजनीति ही नहीं, अपितु मुझे ये भी सौभाग्य प्राप्त हुआ कि मैं सांस्कृतिक गतिविधियों में प्रतिभाग करूं, सामाजिक गतिविधियों में प्रतिभाग करूं। शायद यही वो दौर रहा जिसने मेरे जीवन को एक नया मोड़ दिया। मैं एक अच्छे पढ़ाकू लड़के के साथ साथ एक सामाजिक रूप में कार्य करने वाले बच्चे के रूप में भी जाना जाने लगा। तत्समय में हम लोगों ने मैं वाद विवाद प्रतियोगिता में अपने आप में प्रथम स्थान सदैव ही प्राप्त करता था। शिक्षा को देखने की दृष्टि से छात्र सम, छात्र महाविद्यालय गोपेश्वर एक बहुत ही उत्कृष्ट महाविद्यालय माना जाता था पढ़ाई के लिए, लेकिन वहाँ पे लाइब्रेरी की थोड़ी कमी थी, लेबोरेटरी जो थी वो कम थे, टिन सेट का मैं विद्यालय चला करता था। हम लोगों ने बड़ा संघर्ष किया और वहाँ पर लाइब्रेरी एक जो आज उत्कृष्ट लाइब्रेरी के रूप में जानी जाती है, हमारे ही समय में वहाँ पे जो विधि अनुभाग वो बना था और वो आज एक विधि विश्वविद्यालय गोपेश्वर के रूप में जाना जाता है।
ये हमारी उस समय की उपलब्धियां थी निरंतर। लेकिन हमने कभी भी छात्र राजनीति पे को राजनीति पर जो बाहरी राजनीति उसको हावी नहीं होने दिया। छात्रों के हितों के लिए हमेशा हम सदैव काम करते रहे। यहाँ पर मुझे सौभाग्य प्राप्त हुआ, मेरे डॉक्टर एच के सिंह जो आ, अब रिटायर हो चुके और प्रभात उप्रेती जिन्हें पॉलीथीन बाबा के नाम से आप सभी जानते होंगे, ऐसे गुरु लोगों का मैं सानिध्य मुझे प्राप्त हुआ। उनसे मैं इतना प्रभावित हुआ कि मैंने अपनी बीएससी जब मैंने उत्तीर्ण की, मैं आ, साइंस स्ट्रीम का विद्यार्थी रहा, लेकिन प्रभात उप्रेती जी, एच के सिंह साहब जैसे विद्वत गुरुजन मुझे मिले और मैंने तुरंत उनके साथ जुड़ने की इच्छा जताई और मैं राजनीति विज्ञान में स्नातकोत्तर स्तर पर अपना प्रवेश लिया। प्रभात उप्रेती जी और एच के सिंह ऐसे प्राध्यापक थे जो सदैव से छात्रों को केवल पढ़ने लिखने तक सीमित नहीं रखते थे, अपितु वो चाहते थे कि हम उनके छात्र जीवन में शिक्षा की वास्तविकता को जानें, शिक्षक व्यक्ति क्या होता है, शिक्षक व्यक्ति केवल नौकरी के लिए सीमित न रहे, अपितु अपने जो भी उसके जीवन का जो भी उनके मूल्य हों उनको प्राप्त करने के लिए वो निरंतर संघर्ष करता रहे। तो उन्होंने मुझे आ, ये सिखाया और मैं विभिन्न सामाजिक जो गतिविधियां थी उनमें प्रतिभाग करने लगा। उस समय एक बड़ी सांस्कृतिक क्रांति हुई, आप सब आ, शायद परिचित होंगे। शैलनट नामक संस्था स्थापित होने जा रही थी। श्रीश डोभाल एक जो एनएसडी फेलो थे वो आए और उन्होंने गढ़वाल में सांस्कृतिक अलग जगाने की एक सोची और पहली जो शैलनट संस्था थी वो श्रीनगर में स्थापित हुई और तत्पश्चात दूसरी शैलनट संस्था गोपेश्वर में स्थापित हुई। मुझे ये भी सौभाग्य प्राप्त हुई हुआ कि मैं शिरीष डोभाल जैसे रंगकर्मी के सानिध्य में हमने पहली बार गोपेश्वर में रंगमंच में नाटकों का आयोजन किया। बड़े अच्छे अच्छे नाटक तत्समय में पहाड़ी में बहुत कम नाटक लिखे जाते थे गढ़वाली में, लेकिन फिर भी आ, हमारे स्थानीय लेखकों ने वहाँ पे लुतड़ी काका, खबेस लग्योज खबेस जैसे नुक्कड़ नाटक किए। ये वो दौर था जब मजदूर आंदोलन में अपने चरम पे था और आपने सुना होगा कि सफदर हाशमी उस समय उनको शहादत उनने मिली, तो एक नए नाटक के एक नए रूप का जन्म हुआ जिसको हम नुक्कड़ नाटक के नाम से जानते हैं। सफदर हाशमी ने नुक्कड़ नाटक को जो आयाम दिया था, उन नुक्कड़ नाटकों को हम अपने हम भी नुक्कड़ रूप में नाटक करने लगे और मैं पूरे आज जो उत्तराखंड के रूप में जाना जाता है, तत्पश्चात अविभाजित उत्तर प्रदेश के बहुत सारे जनपदों में जाकर के हमने नुक्कड़ नाटकों के द्वारा सामाजिक चेतना जागृत करने की जागृत की।
आ, मेरा छात्र जीवन अपने आप में एक बड़ा विविधतापूर्ण भरा रहा है। जब मैं बीएससी में था, मैंने बताया कि हम लोग घर से आया जाया करते थे। बड़ी कठिन कठिनता होती थी कि हम समय से पाँच बजे तक प्रैक्टिकल कर रहे हैं, लेकिन घर कैसे पहुँचे। फिर भी हम लोग हम लोगों ने इसको पढ़ा। पढ़ने के साथ साथ सीखा बहुत ज़्यादा है कि समाज में कैसे जाना है। मुझे आज भी याद है, मैं शायद कभी शिक्षक नहीं बन पाता। जब मैं छात्र राजनीति में था तो सभी लोग कहते थे कि आपको एक अच्छा नेता बनेगा। उस समय एक अजीब घटना घटी। आ, पहले यहाँ पे शिक्षा के क्षेत्र में सीटी संवर्ग, सीटी वेतन क्रम जिसको कहते हैं, सीटी वेतन क्रम के लिए इंटरव्यू दिए गए। तो मैंने भी एक इंटरव्यू ऐसे भर के दे दिया और अचानक सीटी ग्रेड को ख़त्म कर दिया गया। अब सीटी ग्रेड ख़त्म हुआ तो पूरे, चाहे जो उत्तराखंड है या उत्तर प्रदेश में, पूरा उत्तर प्रदेश अविभाजित उत्तर प्रदेश था, तो जो हमारा गढ़वाल और कुमाऊं मंडल था उसमें सीटी ग्रेड में जो चयनित अभ्यर्थी थे उनको नियुक्ति नहीं दी गई। ये उन्नीस सौ उनानबे की बात है। जब उनको नियुक्ति नहीं दी गई तो हमने ये सोचा कि सीटी ग्रेड अपने आप में शिक्षक बनने के एक बहुत ही सघन माध्यम था, आ, सरल माध्यम था पहाड़ में। तो सीटी ग्रेड की जब शिक्षकों, चयनित शिक्षकों को नियुक्ति नहीं मिली तो हम लोगों ने आंदोलन प्रारंभ कर दिया। और आंदोलन हमने श्रीनगर में एक बैठक बुलाई और तमाम जितने भी हमारे बीएड प्रशिक्षु होते थे, क्योंकि सीटी ग्रेड में बीएड प्रशिक्षु लगते थे, तो हमने एक संगठन बना करके सीटी ग्रेड का पुनर्जीवित करने के लिए, उस समय ये नहीं था कि आप केवल आ, हमको, क्योंकि सीटी ग्रेड स्थानीय स्तर पर यानी मंडल स्तर पर, गढ़वाल मंडल में या कुमाऊं मंडल में या उस समय मेरठ मंडल होता था, इलाहाबाद मंडल था, तो मंडल स्तर पर शिक्षकों को चयनित किया जाता था। तो ये आसानी से शिक्षक बनने का एक जरिया था, स्थानीय लोगों को रोजगार मिलता था, जनपद स्तर पर उनको नियुक्ति दी जाती थी। तो हम सब ने मिलकर के एक सीटी संघर्ष समिति बनाई और लंबे समय तक, यानी मुझे आज भी याद है कि लगभग दस महीने तक हम लोग जिला विद्यालय निरीक्षक उस समय हुआ करते थे। तो जिला विद्यालय निरीक्षक कार्यालय में गोपेश्वर हमारा सेंटर था, पौड़ी में, टिहरी में, उत्तरकाशी में, अल्मोड़ा में, नैनीताल में, तमाम जगह हमारे सीटी संघर्ष समिति के लोग आंदोलन करते रहे। और परिणाम ये हुआ कि दस माह बाद जिन लोगों को, जिनने भी इंटरव्यू दिया था सीटी का, उनका उनको नियुक्ति पत्र मिले और आज वो लोग आ, सभी जो हैं मेरे साथ में शिक्षक के रूप में कार्य कर रहे हैं। आ, हम एक ये संघर्ष हमारा थोड़ा अधूरा रहा। अधूरा इसलिए रहा कि हमारा जो संघर्ष था वो इसलिए था कि हम लोग सीटी ग्रेड को जीवित रख सकते हैं, पहाड़ का जो रोजगार का उसको जीवित कर सकें। बट उस समय तत्कालीन उत्तर प्रदेश सरकार ने इसे नहीं माना, लेकिन एक उपलब्धि रही और उपलब्धि के फलस्वरूप ये हुआ कि आज तमाम लोग सिटी ग्रेड में हैं। अब शिक्षक बनने के बाद एक नई राजकीय इंटर कॉलेज कोटकी में प्रथम मेरी नियुक्ति हुई। वहाँ पे जब मैं पहुँचा तो शिक्षक बनने का एक नया जोश था। मैं राजनीति से आया, छात्र राजनीति से आया हुआ व्यक्ति, आदमी, एक बच्चा था। तो लोग जब वहाँ पे गया तो शिक्षकों में बड़ी कमी होती थी। मैं गणित का शिक्षक बना। वहाँ पे मेरे से पूर्व जो शिक्षक थे, यानी चार गणित के शिक्षकों के पदों में से केवल एकमात्र शिक्षक मैं था। आ, क्योंकि मैंने कहा, जैसे मैंने कहा कि बीएससी के बाद मैं स्विच ऑफ कर गया था, मैं राजनीति शास्त्र का विद्यार्थी बन गया। लेकिन जब जिम्मेदारी वहाँ पे आई तो मेरे प्रधानाचार्य जी ने कहा भाई गणित का कोई शिक्षक नहीं है, तो आपको ही इंटरमीडिएट तक शिक्षा, शिक्षा गणित पढ़ानी है। तो मैंने रात दिन किसी तरह दोबारा से इंटरमीडिएट की गणित की किताबें पढ़ी, हाई स्कूल की पढ़ी और पूरे कक्षा छः से लेकर बारह तक गणित के विद्यार्थियों को मैंने पढ़ाया। आज मेरे पढ़ाए हुए कई सारे विद्यार्थी जब मुझे मिलते हैं, कोई इंजीनियर हैं, कोई डॉक्टर हैं, कोई आप मीडिया में हैं या जहाँ भी हैं, तो आज भी कहते हैं कि सर आप नए नए आए थे और बहुत अच्छी तरह से आपने हमको गणित पढ़ाई थी, वरना हम गणित को कभी समझ ही नहीं पाते थे। ये तो एक जीवन यात्रा मेरी प्रारंभ हुई। लेकिन तब मुझे ये लगता था कि शिक्षा का उद्देश्य है बच्चे के अच्छे नंबर आ जाएं, बच्चा अच्छी तरह से पास हो जाए, आ, यही शिक्षा होनी चाहिए उसको। असल मेरी शिक्षा का क्या उद्देश्य होना चाहिए। मेरे जीवन में एक और मोड़ आया। मेरा विवाह उर्वशी बिष्ट जी से हो गया। वो देहरादून की रहने वाली थी, उनके फादर देहरादून में थे। मैं जब देहरादून मेरा विवाह हो गया तो मेरे जो ससुर जी हैं वो तत्काल समय में गढ़वाल मंडल विकास में हुए। तो उनने कहा कि आ, मैं कोटगी में रहता था, घोलतीर एक बाजार था, तो उनने देखा कि भाई यहाँ तो मेरी मेरी पत्नी का जो जन्म हुआ था वो देहरादून में हुआ था। तो उनको लगा कि यहाँ पे रहना बड़ा थोड़ा कठिन कार्य है, यहाँ पहाड़ में रह कर के हम लोग क्या करेंगे, यातायात की ऐसी व्यवस्था नहीं थी। तो उन्होंने किसी तरह से मुझे देहरादून में लाने की कोशिश की और मैं सबसे पहले आ, मैं राजकीय तब हाई स्कूल हुआ करता था मालदेवता, तो मालदेवता में मैं यहाँ पे मेरा स्थानांतरण हो गया। मालदेवता में आया तो मेरा अचानक पदोन्नति मेरी हो गई और मैं राजकीय इंटर कॉलेज नरेंद्र नगर में मैंने एलटी शिक्षक के रूप में मैं गणित शिक्षक चला गया। नरेंद्र नगर जाते ही मुझे लगा तब यहाँ से नरेंद्र नगर जाना अपने आप में रोज़, आज तो हम हमारे शिक्षक कई सौ किलोमीटर तक गाड़ियों से जाते हैं, उस समय इससे फ्रिक्वेंटली यातायात की व्यवस्था नहीं थी। तो मैं नरेंद्र नगर अपने स्कूटर से जाता था और लोग बड़े उससे देखते थे कि कौन सा गुरुजी है जो देहरादून से स्कूटर से नरेंद्र नगर आते हैं। तो मैं स्कूटर से वहाँ गया तो वहाँ बड़े नरेंद्र नगर तत्समय जो है जिला टिहरी का जिला मुख्यालय हुआ करता था और वहाँ पे अपने आप में आवास मिलना एक बड़ा कठिन कार्य था। कई कोशिश की हमने, कई सारे सरकारी आवास आज वहाँ सारे खाली हैं, लेकिन उस समय में मिलना बड़ा मुश्किल था और जिसको मिलता था ये समझा जाता था कि उसे जीवन का एक अहम पड़ाव जो है प्राप्त कर लिया। मेरा दुर्भाग्य रहा, मुझे आवास नहीं मिला। मैं कोशिश में लगा रहा, किसी तरह यहाँ से जाता रहा और ग्यारह माह बाद मेरा स्थानांतरण हो गया और मैं फिर से डाइट देहरादून में मेरी यात्रा की। डाइट देहरादून में जब मैं आया तो मुझे शिक्षा का महत्व का पता लगा। मुझे आज भी याद है, कि डाइट देहरादून में आने पर मुझे कई सारे वरिष्ठ साथियों का साथ मिला और सबसे पहले जिला संस्थान सांख्यिकी जो होती है, उस समय डाटा का, किताबों का इस तरह सा करेज नहीं था, क्योंकि डाइट की जो स्थापना हुई वो राष्ट्रीय शिक्षा नीति जो उन्नीस सौ नाइनटीन एटी सिक्स की है, 1986 में परिकल्पना की गई थी कि शिक्षा तभी सुधार, शिक्षा में गुणात्मक सुधार तभी लाया जा सकता है जब हम जनपद स्तर पर ऐसे एपेक्स बॉडी, ऐसे अकादमिक संस्थानों का की स्थापना करें जो पूर्णतया प्राथमिक शिक्षा के लिए कार्य करते हों, पाठ्य स्थानीय स्तर पर पाठ्यक्रम की वो विश्लेषण करें, स्थानीय स्तर पर क्या उनकी आवश्यकताएं शिक्षा के उसके बारे में देखें। इस संकल्पना से जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थानों की स्थापना हुई और देहरादून जो जनपद था उसका डाइट एक, एक बड़ा विशाल रूप ले चुका था और यहाँ पे कई सारे ऐसे अच्छे शिक्षक हमारे साथ में थे। पहली संस्थान सांख्यिकी जो डाइट का एक प्रकाशन हुआ वो हमारे द्वारा, मैं सांख्यिकीकार के रूप में हमने वो प्रकाशित किया। इसी रूप में इससे पहले कहीं भी माध्यमिक शिक्षक हों या प्राथमिक शिक्षक हों, उनको शोध नाम की कोई चीज़ नहीं थी। शोध शायद आ, उनकी कल्पना में भी नहीं था। उनका केवल एक एम होता था कि वो बच्चे को पढ़ाएं, किसी तरह से परीक्षा को पास कराएं, अपना परीक्षा फल अच्छा रखें। उस समय यूपी बोर्ड हुआ करता था, उत्तर प्रदेश शिक्षा बोर्ड जो होता था, और माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, और उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का जो रिजल्ट था, आपको ये बता, ये सोचकर बड़ा आज के दिन में बड़ा ताजुब होता था कि उस समय 30 और 31% रिजल्ट रहा करता था। जब मैंने हाई स्कूल पास किया तो हमारा जो पूरा बोर्ड का रिजल्ट था वो 29% तक था, इंटरमीडिएट 31% था। एक ज़माना आया, नकल विरोधी अध्यादेश आया और उस समय उत्तर प्रदेश का जो शिक्षा बोर्ड का जो 20 से नीचे आ गया। तो ये इस तरह की चीज़ें थी। तो शिक्षक का एकमात्र उद्देश्य था किसी तरह मैं अपने रिजल्ट को ठीक करूं, मेरा बच्चा गणित को सीख जाए, मेरा बच्चा फिजिक्स जान जाए, मेरा बच्चा केमिस्ट्री जान जाए, मेरा बच्चा जो भी जिस विषय का, मेरा परीक्षा फल ठीक रहे। लेकिन डाइट देरा, डाइट की जब स्थापना हुई तो डाइट में तत्समय जो माध्यमिक जो शिक्षक थे उनको एक शोध करने का भी अवसर दिया गया और वो छोटे छोटे जिनको हम आज क्रियात्मक शोध के नाम से जानते हैं, मुझे आज भी याद है कि मेरा जो प्रथम जो मुझे शिक्षक के रूप में कहीं जाने का अवसर प्राप्त हुआ तो वो था जिला विज्ञान, जिला राज्य विज्ञान केंद्र, जो राज्य विज्ञान संस्थान इलाहाबाद में। राज्य विज्ञान संस्थान इलाहाबाद में मैं गणित के 10 दिवसीय प्रशिक्षण में गया। वहाँ जाने पर मुझे पता लगा कि पाइथागोरस की थ्योरम जो हम केवल आ, आ, किताबों में ही जिसको हम परीक्षा अपनी कॉपियों में हल करते हैं, कर्ण पे बना वर्ग शेष दो भुजाओं पर बने वर्ग के योगफल के बराबर होता है, वो हम किस तरह से बच्चों को प्रयोग के द्वारा सिखा सकते हैं। यह वृत्त का क्षेत्रफल है, उसको हम किस तरह से बच्चों को प्रयोग के द्वारा भी सिखा, यानी गणित में प्रयोग भी हो सकता था। ये पहली बार मुझे, मैंने वहाँ जाना, वहाँ जा कर के मुझे पता लगा कि पढ़ना और पढ़ाना ये बहुत आसान है, लेकिन बच्चे को सिखाना और बच्चे का सीखना ये बड़ा कठिन कार्य है। पढ़ना लिखना बहुत आसान काम है, क्योंकि पढ़ने लिखने का उद्देश्य केवल परीक्षा को पास करना है। लेकिन बच्चा सीखा क्या, उसने जो पढ़ा जो लिखा, क्या उसने अपने जीवन में उसको कुछ सीखा है, उसको कुछ लर्न किया, ये बड़ा मुश्किल। और शिक्षा का असली उद्देश्य होना चाहिए बच्चा सीखा या नहीं सीखा। अर्थात पहले जो मूल्यांकन बच्चे का हम करते थे वो मूल्यांकन था केवल कि बच्चे के मार्क्स अच्छे आ जाएं, जिसको हम अंक आधारित मूल्यांकन कहते हैं। लेकिन वास्तव में शिक्षक को जो मूल्यांकन करना चाहिए शिक्षा का, अपने छात्र का, वो करना चाहिए कि उसके छात्र ने क्या सीखा, यानी जो उसने पढ़ा है क्या उसके व्यावहारिक जीवन में, क्या उसके जो जीवन वो आगे आ रहा है समाज में, क्या वो उसका उपयोग कर पाएगा, बेहतर उपयोग कर पाएगा, यानी जिसको हम कहते हैं कि पॉजिटिव एटीट्यूड किससे है। क्योंकि शिक्षा जो है तीन तरह से चलती है, जिसको हम कहते हैं आस्क एक थ्योरी है। आस्क करता है एटीट्यूड, स्किल और नॉलेज। शिक्षा ज्ञान देती है, और ज्ञान जिसको हम कहते हैं केवल ज्ञान किताबों से सूचना का संग्रहण करना है। दूसरा क्या उस ज्ञान से, दूसरा स्किल, कौशल, यानी बच्चे का कौशलों का विकास करना, ये भी शिक्षा का उद्देश्य है। अगर बच्चा केवल ज्ञान तक सीमित है तो शिक्षा उसकी अधूरी है। कौशल का विकास हो और नॉलेज स्किल के साथ साथ में तीसरी चीज एटीट्यूड। क्या उसका एटीट्यूड नहीं, उसका व्यवहार परिवर्तित हुआ, क्या वो समाज में जो कुछ उसने सीखा है, जो कुछ उसने जाना है, उसको क्या पॉजिटिव रूप में वो दे पा रहा है, उसका उपयोग कर पा रहा है, यही असली शिक्षा, ये असली शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए। तो जब मैं राज्य विज्ञान संस्थान इलाहाबाद में मैंने देखा तो मुझे लगा कि पढ़ने पढ़ाने से लेकर और आगे भी आ, कुछ और शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए। मैं पुनः राज्य जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान देहरादून में आया और यहाँ देहरादून में आकर के आ, हमने एक जो मेरे बीटीसी के बैच थे, आज वो सब मेरे से भी कुछ बड़े अधिकारी हैं, कुछ मेरे साथ शिक्षक हैं, आज भी जब आते हैं तो चरण छू के कहते हैं सर गणित कैसे पढ़ाना चाहिए, गणित कैसे पढ़ना चाहिए, आपके साथ सीखा है, बड़ा अच्छा लगता है, मन को बहुत आ, खुशी मिलती है कि हाँ हमने कुछ। और उससे पहले जब हम गणित पढ़ाते थे तो एक चौक एंड टॉक मेथड जो था उससे हम जानते थे, कभी सोचा भी नहीं था कि गणित की कोई प्रयोगशाला हो सकती है। प्रयोगशालाओं का आशय केवल ये होता था कि भौतिक विज्ञान की प्रयोगशाला है, जीव विज्ञान की है, भूगोल की है, गृह विज्ञान की, पांचवी कोई प्रयोगशाला थी ही नहीं। लेकिन आज हम समझते हैं प्रयोगशाला का अर्थ कुछ उपकरण रखना, उपकरण रख के उसमें कुछ किताबों में जो लिखे हुए प्रयोग करना, यही नहीं है। प्रयोगशाला का अर्थ है कि बच्चे ने जो कुछ ज्ञान लिया है, बच्चे ने जो कुछ भी सीखा है, जो कुछ भी उसने पढ़ा है, लिखा है, क्या उसको वास्तविकता के धरातल पर, जिसको आपका साइंटिफिक टेम्परामेंट किस तरह से उसमें उत्पन्न करो। और साइंटिफिक टेम्परामेंट हर विषय में होता है, चाहे वो कला है, चाहे हिंदी है, चाहे आप इतिहास पढ़ा रहे हैं, हर किसी में अगर आप सत्यता के पर यानी बच्चे को सीखने यानी वो समझ पाया है अगर, तो वही साइंटिफिक टेम्परामेंट है। तो ये हमने जिला शिक्षा और प्रशिक्षण संस्थान में सीखा।
उसी समय एक बहुत बड़ी घटना जिसको आप कह सकते हुई कि उत्तराखंड उत्तर प्रदेश से तत्समय में उत्तरांचल नाम, नाम से ही जो है एक पृथक राज्य बना। पृथक राज्य बना तो यहाँ पर हम जिला शिक्षा और प्रशिक्षण संस्थान जो हमारा देहरादून है उसको सचिवालय की बिल्डिंग, जिस पे क्या सचिवालय उत्तराखंड चल रहा है, वो पहले डाइट देहरादून की बिल्डिंग हुआ करती थी। हम लोग वहाँ पढ़ाया करते थे, मेरे जैसे कई शिक्षक वहाँ पढ़ते थे, यानी शिक्षक बनने की प्रक्रिया में थे। जब वहाँ से उठाया जाने लगा डाइट को तो हम लोगों ने बड़ा इस चीज़ का विरोध किया कि भाई केवल शिक्षा के भवनों को ही आप क्यों ले रहे हैं, यहाँ पे बहुत सारे सरकारी भवन हैं, आप उन सरकारी भवनों को ग्रहण कीजिए। तो शिक्षा का एक केंद्र है, यहाँ पे बने बनाए सब चीज़ें हमारे पास है। बड़ा संघर्ष हुआ, मुझे आज भी याद है कि जब हथौड़ा और गैंती फावड़ा लेकर के वहाँ पे ठेकेदार उस बिल्डिंग को, फर्श को तोड़ने आए तो हम सब लोग वहाँ पे दरी बिछाकर बैठ गए और हम ही नहीं बैठे, शिक्षक ही नहीं बैठे, बल्कि जो वहाँ पे बीटीसी के लोग थे वो भी बैठ गए। और उसके साथ साथ जो पीछे जीजीआईसी राजपुर रोड है उसको भी हटाने की बात थी, जहाँ पे बालिकाएं पढ़ती थी। उस समय जीजीआईसी राजपुर रोड में बारह सौ से ऊपर बालिकाएं थी। ये हुआ कि हम सबको हटा दो, बगल में हमारा आईटीआई था, आईटीआई को तो हटा दिया गया आसानी से। हम लोग बैठे, परिणाम ये हुआ, हमें तो ये कहा कि भाई देखो ये संस्थान है, ये तो कहीं भी जा सकता है, लेकिन जीजीआईसी की बालिकाओं ने हमारे संघर्ष को देखकर वहाँ के शिक्षकों ने संघर्ष किया और आज परिणाम है कि जीजीआईसी राजपुर रोड यथावत सचिवालय के बगल में आज भी वो लगा हुआ। और बहुत सारी जो गरीब बच्चियाँ हैं, जो समाज के वास्तविक शिक्षा से वंचित वर्ग की बच्चियाँ हैं, वो आज भी वहाँ पर शिक्षा ग्रहण कर रही हैं। कई बार हमारे जो, चाहे हम राजनीतिक लोग हैं चाहे ब्यूरोक्रेट्स हैं, वे अपनी सुविधा को देखते हैं, लेकिन जो शिक्षा, जो मूल धारणा, जो अवधारणा शिक्षा के, जो शिक्षा जो समाज का दर्पण होती है, उसको छोड़ देते हैं। इसका जीता जागता उदाहरण आपको जो मैंने अभी बताया एक हिस्ट्री कि कई बार हम राजकीय बालिका इंटर कॉलेज जहाँ बहुत सारी बच्चियाँ पढ़ती थी या जो शिक्षक बन रहे थे डाइट देहरादून, उस बिल्डिंग को हटा दिया गया और वहाँ पे आज सचिवालय बना हुआ जहाँ बड़े बड़े आई ए एस और वो बैठते हुए। मुझे लगता है ये हो सकता है एक आ, आ, सरकार के कार्य को, शासन के कार्य को करने के लिए एक आसान जरिया तो रहा हो, लेकिन एक शैक्षिक संस्थान को स, उसको स्थापित करने के लिए कितना मुश्किल होता है, ये सोचना आज के दिन में बहुत ज़रूरी है। क्योंकि आज भी जब वो डाइट वहाँ से उठाया गया, उसको स्पोर्ट्स कॉलेज जहाँ कोई नहीं जाता था, राज रायपुर में जब स्पोर्ट्स कॉलेज में हुआ तो वहाँ पे घना जंगल था, हम लोग जब जाते थे तो पानी लेने भी तीन किलोमीटर दूर जाते थे। आज सुनने में बड़ा अजीब लगता है, वहाँ इंटरनेशनल स्टेडियम बन गया, लेकिन तब की ये बात है, दो, दो हज़ार की बात थी, वहाँ पे कोई नहीं जाता था। वहाँ कहते थे यहाँ दिन में जो है, दिन में भी कहते थे कि यहाँ डर लगता है, कोई रोड वहाँ जाने तक के लिए नहीं थी, बस नहीं थी, एक बस जाती थी माल देवता के लिए, उसमें उतर के हम लोग जाते थे। और उस संस्थान को दोबारा आज जिस स्थिति में जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान है, लगभग बीस और बाईस साल लग गए, लेकिन जो सुविधाएं, जो लाइब्रेरी जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान डाइट की थी, वो आज भी वहाँ पे नहीं हो पाई। तो हम कई बार हमको शिक्षा को इस दृष्टि से भी देखना चाहिए।
मैं थोड़ी सी ये बात भी करूंगा कि उत्तराखंड में या ये शिक्षा का जो आज परिदृश्य है ये एकदम से ऐसे नहीं बना है, इसके लिए बड़ा संघर्ष हुआ है। जब वहाँ पे सचिवालय बन गया तो एक छोटी सी कुटिया बाहर में थी जो आज सचिवालय में जाने का प्रवेश द्वार है। यहाँ पे हमारे सामने चुनौती थी, शिक्षा के जो दफ्तर है वो तो सचिवालय बन गया, अब शिक्षा का जो निदेशालय है या अन्य दफ्तर उनको कहाँ बनाया जाए। तो उस समय यहाँ पे श्री एम सी पंत साहब जो शिक्षा विभाग उत्तराखंड के पहले निदेशक बने, उनको यहाँ पर निदेशालय निदेशक के रूप में यहाँ भेजा गया नवोन्नत उत्तरांचल राज्य में। और वो जब आए तो उनके साथ में तत्समय में जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम उत्तर प्रदेश में चला करता था। जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम एक ऐसा कार्यक्रम था जो ऐसे जनपदों में संचालित किया जाता था जहां जहां की जो महिला साक्षरता दर है वो कुल भारत जो भारत की साक्षरता दर थी ना उस समय उन्नीस सौ इक्यानबे की साक्षरता जनगणना को लिया गया था, उससे कम जिन या महिला साक्षरता जिन जनपदों में कम थी तो वहाँ पे जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम चलाया गया था। इससे पहले भी प्राथमिक शिक्षा में जो कार्यक्रम चलता था वो उसे कहते थे UPBEP, Uttar Pradesh basic education project. और ये प्रोजेक्ट कुछ चुनिंदा जनपदों में था जिसमें उत्तर प्रदेश के रूप में उत्तरांचल के दो जनपद तब आए थे। वो दो जनपद थे, एक तो हमारे पास नैनीताल जनपद था और दूसरा पौड़ी जनपद। नैनीताल जनपद अभी टूट करके फिर या उससे अलग एक उधम सिंह नगर जनपद बनाया गया। तो जो बीईपी यानी बेसिक शिक्षा परियोजना उत्तर प्रदेश थी वो तीन जनपदों में संचालित थी उस समय। एक आपका हमने बताया एक पौड़ी था, दूसरा हमारा पास नैनीताल हो गया, तीसरा जनपद हो गया तो ऊधम सिंह नगर। लेकिन फिर जिला प्राथमिक शिक्षा जो कार्यक्रम था प्राथमिक शिक्षा का गुणवत्ता संवर्धन के संचालित किया गया और उत्तरांचल में छह जनपदों में उस समय संचालित होता था। उसमें थे उत्तरकाशी, टिहरी, हरिद्वार गढ़वाल मंडल से थे और उधर से बागेश्वर, चंपावत और पिथौरागढ़, ये तीन जनपद। क्योंकि चंपावत, बागेश्वर और रुद्रप्रयाग तीन ऐसे जनपद हैं, उधम सिंह नगर पहले बन गया था लेकिन ये बाद में बनाए गए हैं। तो जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम को यहाँ पे संचालित किया गया। जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम एक समयबद्ध चरणबद्ध रूप से चलने वाला कार्यक्रम था। इस कार्यक्रम के संचालन के लिए यहाँ पे श्री राकेश कुंवर जो अभी यहाँ के शिक्षा निदेशक थे और वो अब रिटायर हो गए हैं, उनको वरिष्ठ विशेषज्ञ के रूप में यहाँ पे भेजा गया। वो आए तो वो क्योंकि मेरे भी आदर्श रहे हैं, श्री राकेश कुंवर राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय गोपेश्वर में पढ़ते थे और तत्समय जब उनका चयन राज्य सिविल सेवा में हुआ था, जो राज्य उत्तर प्रदेश में, तो बड़ी पूरे जनपद चमोली में एक बड़ी अच्छी खबर थी कि कोई लड़का जो है पीसीएस में निकला हुआ है। तो वो उनसे हम भी प्रभावित थे और उनको जानते थे। तो उन्होंने यहाँ पे आ, मुझे आ, कहा कि भाई आओ, जिला शिक्षा प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम चलाना है, क्योंकि आप यहाँ पे प्लानिंग यूनिट में मैं था डाइट देहरादून में, तो आपको इसको चलाना है। मैं सर के साथ में जुड़ गया, उन्होंने मुझे जोड़ा और हमने सबसे पहले जो जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम का जो कार्यालय था वो विधानसभा के बगल में जो डिफेंस कॉलोनी, वहाँ पे एक चार कमरों का एक छोटा सा मकान लेकर के वहाँ हमने शुरू किया अपने एक राज्य परियोजना कार्यालय डीपीपी का। लेकिन वो बहुत छोटा था। चुनौती थी कि हम जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम को किस तरह से संचालित कर सकें। सबसे बड़ा कठिन काम होता था तत्समय वार्षिक कार्य योजना बजट का निर्माण, यानी नियोजन करना। अब एसपीडी के रूप में भी एमसी पंत साहब को कार्यभार दिया गया। एमसी पंत साहब जब आए तो गिनती के पांच लोगों को लेकर के हमने, हमारे पास दो चुनौतियां थी। एक तो थी कि हम जिला जो ये नया नया राज्य है इसमें हम शिक्षा को, शिक्षा विभाग जो निदेशालय उसको कैसे संचालित करें, और दूसरा था जिला परियोजनाएं जो हैं इन्हें पूरे शिक्षा को हम किस तरह से व्यवस्थित करें। श्री एन रविशंकर जो उस समय तत्कालीन शिक्षा सचिव थे, जो बाद में इस प्रदेश के मुख्य सचिव के रूप में उन्होंने वो सेवानिवृत्त हुए और बहुत अच्छे, जिनको प्रशासक के रूप में जाना जाता वो सचिव थे। उन्होंने कहा कि भाई जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम की प्लानिंग को कैसे करें। तो हम प्लानिंग के नाम पे, शैक्षिक नियोजन के नाम पे हम कुछ भी नहीं जानते थे। श्री कुंवर साहब बहुत सारी, क्योंकि उनने परियोजना में वहाँ कार्य किया था उत्तर प्रदेश में, तो उन्होंने बताया कि भाई इसमें वार्षिक कार्य जो बजट होता है और उसको तैयार किया जाना है। तो राष्ट्रीय साक्षरता मिशन के साथ साथ आ, महिला सामाख्या एक कार्यक्रम जो महिलाओं के उत्थान के लिए उस समय चला था, तो महिला सामाख्या कार्यक्रम भी तत्समय हमारे इसी जो हमारी सोसाइटी है उत्तरांचल सभी के लिए शिक्षा परिषद के साथ में चला। तो बहुत सारे कार्यक्रम एक साथ चलाए गए। यही वो दौर था जब शिक्षा में ये कहा गया कि अब जो शिक्षा निदेशालय है उसको भी हमको संचालित करना है। तो जो हमारा डिफेंस कॉलोनी का कार्य तो बहुत कम पड़ रहा था, तो हमने फिर शिक्षा निदेशालय के लिए जो सचिवालय के बाहर का जो भवन है छोटा सा, वहाँ पे हमने शिक्षा निदेशालय का कार्य शुरू किया। और आपको ये बताना चाहूँगा कि तीन कमरों के साथ में एक गैलरी उसमें थी, तो पूरी गैलरी को कवर करके पीछे सचिवालय चलता था, आगे हमारा शिक्षा निदेशालय ने कार्य प्रारंभ किया। और हम लोगों ने जो हमारे पास परेड ग्राउंड में जहाँ पे आज विशाल का एक पुस्तकालय बना हुआ है, उस पुस्तकालय का जो एक हमारा ये पूरा जो भवन था एक टिन सेट के रूप में हमारे पास विद्यालय भवन हमारे साथ था, तो उसके दो कमरों में हमने जिला राज्य परियोजना कार्यालय को प्रारंभ कर दिया गया।
अब शिक्षा निदेशालय के साथ साथ राज्य परियोजना कार्यालय के कार्य कैसे संचालित किए जाएं, ये भी एक चुनौती थी। लेकिन जैसे तैसे आ, हम लोगों ने कार्य प्रारंभ किए। उस समय ज़माना इस तरह से कंप्यूटर और लैपटॉप का नहीं था। उस समय हम लोग टाइपराइटर से आ, सारे कार्य हुआ करते थे। अचानक एक क्रांति आई और कंप्यूटर हमारे पास आ गया। मुझे आज भी याद है, पहला जब कंप्यूटर आया तो उसके लिए एक बड़ा सा कमरा बनाया गया, उस पर शीशे लगाए गए और बाहर जो है जूते निकाले जाते थे, धूल पे पहले जूते साफ करते थे। अंदर जो कंप्यूटर ऑपरेटर वो किसी को हाथ हम कोई नहीं लगाते। ये लगता था कि न जाने कभी ख़राब हो जाए। तो पहला कंप्यूटर शिक्षा विभाग में जो आया था वो हमारे राज्य परियोजना कार्यालय में था और हमें बड़ी खुशी हुई कि हम लोग कंप्यूटर के अब लोग हम कार्य करेंगे। तभी 2003-4 में भारत सरकार ने एक नई, क्योंकि प्राथमिक शिक्षा का जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम बहुत, जैसे मैंने बताया, चंद जनपदों में संचालित था, तो भारत सरकार ने ये निर्णय लिया कि भाई आज़ादी के इतना समय हो गया, हमने संविधान को अंगीकृत इतना लंबा समय हो गया, और हमने संविधान में कहा है कि हम चौदह वर्ष तक के सभी बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा देंगे। लेकिन निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा की जो बात थी वो अभी करने वो पूरे हम अचीव नहीं कर पाए। तो उन्होंने एक नया अभियान चलाने की सोची कि सारे जो प्रारंभिक स्तर यानी कक्षा आठ तक एक नई योजना चलाई और उसका नाम आया सर्व शिक्षा अभियान। सर्व शिक्षा अभियान जब चलाया गया तो सभी पूरे कक्षा एक से आठ तक सभी विद्यालयों, राजकीय विद्यालयों इसको संचालित किया जाना था। चुनौती थी कि सर्व शिक्षा अभियान के जो वार्षिक कार्य योजना बजट है वो कैसे बनाए जाए। तो वार्षिक कार्य योजना बजट भी दो तरह से, एक इसको एक एनुअल प्लान के रूप में देखना, तो दूसरा पर्सपेक्टिव प्लान। पर्सपेक्टिव प्लान का अर्थ होता है कि पाँच वर्ष होते हैं, लंबे समय तक के लिए इसको हमको नियोजन करना था, हमको एक कार्य योजना बनानी थी। ये पर्सपेक्टिव प्लान बनाने के लिए जैसे मैंने बताया श्री एन रविशंकर साहब, उन्होंने कहा कि भाई राज्य परियोजना कार्यालय सारे जनपदों के पर्सपेक्टिव प्लान आप लोग यहीं तैयार करें, और केवल ये नहीं आप तैयार करें बल्कि जनपदों में इस तरह की आप मानव शक्ति को जो है तैयार करें जो खुद भी सक्षम हो कि वो जनपद स्तर पर अपने नियोजन कर सकें, नियोजन का कार्य कर सकें। तो हमने परेड ग्राउंड में सारे जनपदों से कुछ लोगों को तैयार किया, कुछ लोग जो जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम में जिला समन्वय के रूप में कार्य कर रहे थे उनको लिया, कुछ जहां, क्योंकि ये तो हमारे यहाँ केवल छः जनपदों में थे, बाकी के सात जनपदों में कुछ लोगों को डाइट से कुछ लोग आए, कुछ इंटर कॉलेज जो अच्छे लोग थे जिनको हम समझ सकते थे कि हमारे नियोजन में कार्य सकते हैं, उनको लाया गया। और पूरे परेड ग्राउंड में जो है लगभग मुझे याद है बीस पच्चीस दिन तक जो है नियोजन का कार्य किया गया था। चुनौती थी नियोजन क्या होता है, इसके लिए मुझे एक सौभाग्य प्राप्त हुआ कि मुझे नीपा, जो इस समय National Institute of Education Planning and Administration NIEPA के नाम से जाना जाता है, वहाँ पे सात दिन की एक नियोजन की कार्यशाला में मुझे भेजा गया। मैं वहाँ पे गया तो वहाँ जाके पता लगा कि शैक्षिक नियोजन बहुत आसान काम नहीं है। शिक्षा की प्लान बनाना अपने आप में बहुत आसान कार्य नहीं है। अगर आपको ज़मीनी स्तर पर वास्तव में शिक्षा के उद्देश्यों को प्राप्त करना है तो एक बेहतर नियोजन करना बहुत ज़रूरी है। और बेहतर नियोजन कब हो सकता है, इसके लिए बहुत ज़रूरी है कि आंकड़े आपके पास हों ताकि आप समझ सकें उसका नियोजन। प्लानिंग को कहते हैं कि आप ये देख सकें कि हमारी आवश्यकताएं क्या हैं, आवश्यकताएं कैसे निकलेंगी, आने वाले पाँच सालों में हमारी और आवश्यकताएं शिक्षा के क्षेत्र में क्या होंगी, उन आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए हमें कौन से अकादमिक संसाधन चाहिए, कौन से मानवीय संसाधन चाहिए, कितने वित्तीय संसाधन चाहिए, ये सब आंकलित करना आ, ये ये इस तरह से हम नियोजन का कार्य कर सकते हैं और उसी तरह हम रणनीति को बनाएं। तो हम लोग यहाँ पे आए। तत्समय मुझे आज भी याद है कि एन वर्गीस, एक जो अभी प्रोफेसर वर्गीस हुआ करते थे, अभी नीपा के वो कुल सचिव कुलपति के रूप में वो रिटायर हुए। तो प्रोफेसर वर्गीस ने 12 मॉड्यूल एक लिखे थे जिसमें शैक्षिक नियोजन पे 12 मॉड्यूल थे। उन 12 मॉड्यूलों में बहुत इंपॉर्टेंट मॉड्यूल जो थे वो स्कूल मैपिंग है, माइक्रो प्लानिंग है, गर्ल्स एजुकेशन है, आ, इस तरह की उनने 12 मॉड्यूल। तो उन 12 मॉड्यूल में बताया गया था कि आप किस तरह से आंकड़ों का संकलन कर सकते हैं, किस तरह से आंकड़ों का विश्लेषण कर सकते हैं। तो हमने वो सब यहाँ पे किया और पूरी टीम जो हमारे तेरह जनपद थे उनको प्रशिक्षित किया। एक छोटे से हॉल में हम लोग बैठते थे, बैठने के लिए कुछ नहीं था, ज़मीन में दरी में सारे ज़िले के लोग और हम लोग बैठते थे। इवन then चाहे पंत साहब हों या कुंवर साहब हों और एन रविशंकर साहब भी आते थे तो हमारे साथ बैठ के कार्य करते थे। और लगता ये नहीं लगता था कि आईएएस हमारे साथ बैठे। और जब किसी आईएएस को कभी कल्पना भी नहीं की थी हमारे शिक्षकों ने या हमने कि हमारा निदेशक, हमारे जो ज्वाइंट डायरेक्टर हैं या जो राज्य परियोजना निदेशक और हमारे सचिव हमारे साथ बैठ के प्लानिंग का कार्य कर रहे हैं, तो एक हमारे लिए एक बहुत उत्साहवर्धक कार्य था। कहने का सही है कि सब ने उस उत्तराखंड की शिक्षा को बढ़ाने में, चाहे वो ब्यूरोक्रेट्स रहे हों, चाहे आपके निदेशक रहे हों, चाहे हमारे शिक्षक रहे हों और हमारे साथ जो और कार्य करते, रात के दस दस बारह बारह बजे तक सब लोग जो हैं प्लानिंग का कार्य करते थे। चुनौती थी इस प्लानिंग के मुख्यतः चार हिस्से थे। पहला हिस्सा था एक्सेस, यानी जिसको हम कहते हैं पहुंच, शिक्षा की पहुंच को कैसे बनाया जाए। नंबर दूसरा हमारे पास कार्य था रिटेंशन, यानी पहुंच के बाद जो बच्चा हमारे पास विद्यालय में आ गया वो बच्चे का ठहराव कैसे, बच्चा ड्रॉप आउट बहुत ज़्यादा होता था विद्यालय, बच्चा एडमिशन लिया कक्षा दो कक्षा तीन में पढ़ा भाग गया, किसी ने कक्षा पाँच के बाद विद्यालय छोड़ दिया, किसी ने छः के बाद, इस ड्रॉप आउट को कैसे, ये कहलाता रिटेंशन। तीसरा था क्वालिटी, यानी गुणवत्ता युक्त शिक्षा कैसे दे, केवल रिटेन न करे उसको, केवल बच्चों को घेर के, बल्कि उसकी जो जो अपेक्षित जो उस समय कहलाता था, इसको हम कहते थे E L L, expected level of learning, शिक्षा के अपेक्षित जो हमारे पास स्तर क्या होंगे, यानी बच्चा कक्षा पाँच अगर पास करे तो क्या क्या उसको आना चाहिए इनको। और चौथा था कैपेसिटी बिल्डिंग, यानी हमारी कैपेसिटी बिल्डिंग, कैपेसिटी बिल्डिंग चाहे शिक्षक का एक प्रशिक्षक के रूप में एक शिक्षक एक अच्छी कक्षा कक्ष प्रक्रिया को कैसे जाने, मूल्यांकन की प्रक्रिया को कैसे जाने, चाहे वो कैपेसिटी बिल्डिंग है जो क्षमता संवर्धन है, वो चाहे शैक्षिक प्रशासक का हो, इसकी क्षमता वर्धन कैसे हो, capacity building, institutional capacity building, यानी हमारे डाइट्स हैं या हमारे एस सी ई आर टी है, हमारे पास एस सी ई आर टी भी नया नया भी उदित हो रहा था, तो इनकी हम या बोर्ड है, इनका हम कैपेसिटी बिल्डिंग, ये सारा कार्य हमारी प्लानिंग में आना चाहिए था। हम सब ने इसको मिल करके बड़े अच्छे रूप में जनपदवार, यानी जो एसएसए का जो प्लानिंग यूनिट था वो उसको कहते थे हैबिटेशन बेस्ड प्लानिंग, हैबिटेशन उसकी यूनिट थी, यानी बस्ती को ध्यान में रखते हुए कि हर बच्चे तक शिक्षा जाए, यानी हर बस्ती में पहुंचो, हमारा विद्यालय हर बस्ती में हो। ये कहा गया था कि प्रत्येक आधा किलोमीटर पे एक प्राथमिक विद्यालय होना चाहिए और प्रत्येक ढाई किलोमीटर में एक उच्च प्राथमिक विद्यालय होना चाहिए। तो उसमें यहाँ पे पहुँच बहुत कम थी, तो बहुत सारे स्कूल एसएसए में मुझे आज भी आते स्कूल बने, स्कूल के भवनों का निर्माण हुआ, शिक्षकों को, शिक्षकों के पदों का सृजन हुआ, सर्व शिक्षा अभियान का और पर्सपेक्टिव प्लान। अब स्कूल भी ऐसे नहीं खोले जाते थे, स्कूल खोलने के लिए स्कूल मैपिंग एक एक्सरसाइज होती थी। तत्समय आज तो बहुत सारे ऐप आ गए हैं, बहुत सारी चीज़ें हमारे पास हैं कंप्यूटर ने, उस समय तो स्कूल मैपिंग हुआ करती थी। हम कहते थे स्कूल मैपिंग नक्शे बनाए जाते थे, फिर उसकी जो है वन टू वन मैपिंग करके कि अगर आपको एक स्कूल को स्थापित करके, क्योंकि पहाड़ में छितरी बस्तियां हैं, तो छितरी बस्तियों में हर बस्ती में आप स्कूल लें, तो ऐसी बस्ती कैसे चुनी जाए कि जहां पे अधिक से अधिक बच्चों को उसका लाभ मिल सके और ये स्कूल ज़्यादा से ज़्यादा हैबिटेशन को कैटर कर सके। तो स्कूल मैपिंग का कार्य पूरे प्रदेश में सारे हमारे डाइट्स के लोग या जो हमारी प्लानिंग टीम थी, उन्होंने स्कूल मैपिंग की। पहली बार उन्होंने स्कूल मैपिंग को जाना कि स्कूल मैपिंग भी एक चीज़ है। तत्पश्चात उसके बाद स्कूल मैपिंग में साथ साथ ये भी होता है एक माइक्रो प्लानिंग, यानी एक विद्यालय में हमारे यहाँ कहते हैं ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज, यानी जो हमारे पास संसाधन है हम कम से कम संसाधनों में अधिकतम अचीवमेंट कैसे करें, तो ये प्लानिंग का एक उद्देश्य है। तो इसको करने के लिए तो माइक्रो प्लानिंग जिसको कहते हैं ना, विद्यालय स्तर की हमने प्लानिंग की और जिला स्तर उस समय जो है एक नई चीज़ हमारे पास आई थी कि हम लोग ये इस स्तर पे हुए थे कि अब जनपद अपने जनपद के लिए, हर जनपदी जो टीम थी वो अपने जनपद के लिए जो है एक अपने लिए अपनी खुद के लिए शिक्षा की योजना तैयार कर रहा था। ऐसा नहीं था कि देहरादून में बन करके एक योजना बन गई और वो योजना पिथौरागढ़ में लागू हो रही है, ये वो कि जो यहाँ देहरादून वाले का वो टिहरी में या उत्तरकाशी में या ऊधम सिंह नगर में चल लो, हरिद्वार में चलो, बल्कि अब पिथौरागढ़ की टीम हमारी सक्षम थी, वो कह रही थी कि मुझे कहाँ पे कितने स्कूल चाहिए, कितने स्कूल भवन चाहिए, कितने मुझे शिक्षक चाहिए। टिहरी की टीम ये कह रही थी कि हमारे लिए कौन कहाँ पे स्कूल चाहिए, कहाँ पे हम स्कूल खोलेंगे, कितने। तो इस तरह की एक नई क्रांति जिसको आप कहते हैं शिक्षा में डिसेंट्रलाइजेशन प्लानिंग, विकेंद्रीकृत नियोजन जिसको हम कहते हैं शिक्षा में ये प्रारंभ हो गया। और मुझे लगता है कि यही कारण रहा कि आज उत्तराखंड देश के उन अग्रणी राज्यों में है जहाँ पे हर बस्ती विद्यालय की पहुंच में है, यानी विद्यालयों की यहाँ पे अब कोई कमी नहीं है। अब तो स्थिति आ गई है, कहते हुए थोड़ा सा अटपटा भी लगता है कि हम अब ये स्थिति में आ गए हैं कि भाई विद्यालय में बच्चे कम हो रहे तो विद्यालयों को क्या करो, आ, अभी जो हमारे पास जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी आ रही, क्लस्टर अप्रोच की जो हम बात कर रहे हैं, जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति ट्वेंटी ट्वेंटी कह रही है कि अब क्लस्टर बनाएं, यानी एक ही विद्यालय में अन्य विद्यालयों को आप क्या कर दें, सुविधाएं दे दें। बट उस समय ये स्थिति थी कि पहले विद्यालय तो खोलें, तो विद्यालयों को खोलने की प्लानिंग बनाई। इस तरह से सर्व शिक्षा अभियान की जो प्रस्पेक्टिव प्लानिंग ये पूरी तरह से शुरू हुई। तो अब हम पहुंच चुके थे। इसी बीच में एक नई अवधारणा भी, एक नई चीज़ पैदा, नई चीज़ भी जागृत हो रही थी कि प्रशासनिक रूप से भी अफसर्स को सक्षम बनाया जाए। तो प्रशासनिक रूप से सक्षम बनाने के लिए अफसरों के लिए हमारे पास कोई ट्रेनिंग सेंटर नहीं था। एकमात्र जो प्रशिक्षण केंद्र था वो नैनीताल में, जो तत्समय एटीआई के रूप में जाना जाता था, या फिर दूसरा हमारे पास एक हमारे पे अप्रोच थी आ, लाल बहादुर शास्त्री एकेडमी, जो आईएएस को प्रशिक्षित करता था। लाल बहादुर शास्त्री एकेडमी के साथ में एक संस्थान था, वो जाना जाता एन एस डार्ट के नाम से। ये संस्थान आज जिसको आप centre for good governance central government का, और एन एस डार्ट के बाद उसको N I R national institute of administrative research के रूप में डेवलप किया गया। तो क्योंकि हमारी पहुंच में था तो हम लोगों ने वहाँ बात की, तो वो लोग शहर से तैयार हुए, क्योंकि पूरे देश के उनके पास एक विजन था। और हमारी पूरी टीम, हमने जनपदों की जो टीम थी या हमारी राज्य की जो टीम थी, उनको हम लोग एन आई ए आर में ले गए लाल बहादुर शास्त्री, और वहाँ पे उन्होंने हमको सिखाया कि प्लानिंग किस तरह से होती है। प्रोफेसर पोखरियाल तत्समय हुआ करते थे। तो पहली बात हमने ये भी P R A participatory rural appraisal, यानी क्या होता है प्लानिंग, केवल एक घर में किताबों में लिखी गई चार छह चीज़ें नहीं, प्लानिंग के लिए क्या क्या चीज़ें आपको चाहिए चाहिए, किस तरह से आप आंकड़ों का विश्लेषण करते हैं, आंकड़ों से आप किस तरह से उसको इंडिकेटर में चेंज करते हैं, इंडिकेटर को आप किस तरह से फिर उसके लिए आप संसाधनों की बात करते हैं। तो ये हमारा एक सौभाग्य रहा। और हमने अपने जो सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत उस समय जितने भी हमारे जनपद स्तर के अधिकारी थे, जिनको हम जिला परियोजना अधिकारियों के नाम से जानते हैं, जो हमारे डाइट के प्राचार्य थे, आ, हमारे चाहे वो मंडल स्तर के एडीज रहे हों, जो अपर निदेशक जिन्हें कहते हैं, इवन then हमारे एसपीडी से सारे अफसरों को हमने प्रशिक्षित किया N I R Lal Bahadur Shastri academy में। और मुझे लगता है कि पहला राज्य रहा होगा जहां पे शिक्षा विभाग के जिला स्तर के अधिकारियों को, विकासखंड स्तर के अधिकारियों को लबासना जैसे अकादमी में कि उसकी सहयोगी संस्था में प्रशिक्षण प्राप्त किया गया हो। अब स्थिति ये हो गई थी कि जब हमने यहाँ पे प्रशिक्षण दिया तो और राज्यों को भी लगा। और मुझे आज भी याद है कि एन आई आर में उस समय पंजाब ने, जम्मू कश्मीर ने, राजस्थान ने, जहाँ तक मुझे याद है, और झारखंड उस समय जो अलग हुए थे, और छत्तीसगढ़, इन लोगों ने भी फिर प्लानिंग की जो हमारी जो प्रशिक्षण था कि शैक्षिक नियोजन कैसे किया जाए, वहाँ पे अपने प्रशिक्षकों को भेजा। और हमें भी सौभाग्य प्राप्त होता था कि हम जाते थे और राज्यों के साथ और राज्यों को बताते थे कि हम किस तरह से प्लानिंग कर रहे हैं। इन्हें उत्तराखंड प्लानिंग के रूप में, शैक्षिक नियोजन के रूप में अग्रणी राज्यों के रूप में जाना जाने लगा। सर्व शिक्षा अभियान जिसने एक बड़ी क्रांति उत्तराखंड में लाई है, जो प्रारंभिक शिक्षा में, उसने शिक्षक प्रशिक्षण के लिए डाइट्स को समृद्ध किया। एस के माध्यम से एस में तमाम तरह के जो शिक्षकों को समृद्ध करने का कार्य होता उनके सेवा काल के रूप में, इसको हम किस तरह से शिक्षकों को हम लोग प्रशिक्षित करें, इसके लिए एक तो एक अच्छा प्लेटफॉर्म सर्व शिक्षा अभियान ने दिया। जहाँ पे हम स्कूल नहीं खोल पाते हैं, मुझे आज भी याद है कि चाहे हरिद्वार में जो हमारे जो राजा जी नेशनल पार्क के जो क्षेत्र हैं या नैनीताल में जो कॉर्बेट नेशनल पार्क के जो क्षेत्र हैं, वहाँ पे हम सरकार वन भूमि में विद्यालय नहीं खोल सकते थे। तो वहाँ पे एक नई चीज़ जो जिसको हम education E G S and A I कहते हैं, एजुकेशन गारंटी स्कीम और अल्टरनेटिव इनोवेटिव एजुकेशन है, वैकल्पिक शिक्षा केंद्र वहाँ पे हम लोगों ने स्थापित की है। आ, उसकी प्लानिंग की और भारत सरकार ने सहज, तो उस समय इन जो हमारे ये वन क्षेत्र थे, यहाँ पे हम जहाँ हम विद्यालय नहीं निर्मित कर सकते थे वहाँ पे वैकल्पिक शिक्षा केंद्र बनाए गए। और यही वो दौर था जो आज राष्ट्रीय शिक्षा नीति कह रही है कि ई सी सी ई के रूप में, तो जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम में भी ई सी सी ई कार्यक्रम है, early childhood care and education, जिसे आप आ, आ, के रूप में जानते हैं। तो ये ई सी सी कार्यक्रम जो भी जो आंगनबाड़ियाँ हमारे यहाँ पे विद्यालय में थी, उन आंगनबाड़ी के में हम लोग ई सी सी के रूप में उनमें शैक्षिक इनपुट हम देने का कार्य करते थे। तो ये भी हमारे पास राज और यही कार्य जो है सर्व शिक्षा अभियान में भी चलता रहा। ये सर्व शिक्षा अभियान की एक जर्नी, एक ऐसी जर्नी रही जिसने ख़ास तौर से मुझे या मुझ जैसे जो मेरे साथी जो आज उत्तराखंड में शिक्षा को शिक्षा के क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं, उन्होंने ये बताया कि शिक्षा केवल विद्यालय की या कक्षा कक्ष की ही सीमित नहीं है, बल्कि इस कक्षा कक्ष की प्रक्रिया को सुदृढ़ करने के लिए, एक विद्यालय को एक सीखने का मंदिर बनाने के लिए, एक विद्या का मंदिर बनाने के लिए जो ये बाहर की फोर्स हैं ये भी बहुत उपयोगी होते हैं, बहुत ज़रूरी हैं। यानी शिक्षक को केवल अपने विषय वस्तु तक, किताब तक न रहे, बल्कि शिक्षा का जो ज्ञान है, शिक्षक का जो दायरा है, ये किताब से बाहर अन्य चीज़ों में भी बच्चे को दिखाना जरूरी है एक सर्व शिक्षा अभियान के लिए मान लें। अब दौर था प्राथमिक शिक्षा में तो बहुत सारे कार्य हो गए, लेकिन अब माध्यमिक शिक्षा की ओर केंद्र सरकार का ध्यान गया और 2009-10 में एक नई स्कीम जो कक्षा 9 से और 12 तक के, पहले 9 से 10 तक के लिए प्रारंभ की गई, वो थी राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान। राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, क्योंकि हम लोग सर्व शिक्षा अभियान में कार्य कर रहे थे, तो जो ही राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान की बात आई तो हमें कहा गया कि आप राज्य स्तर पर राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान के लिए भी कार्य योजनाओं को या नियोजन करें, किस तरह से चलेगा। तो इसके लिए भी एक पृथक से सोसाइटी गठित करने की बात की गई। तो हमने एक दूसरी सोसाइटी जो उत्तराखंड सभी के लिए माध्यमिक शिक्षा परिषद के नाम से जानी जाती थी, वो तत्समय उत्तराखंड सभी के लिए माध्यमिक शिक्षा परिषद एक सोसाइटी का गठन किया गया और राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान के भी हम लोग प्लान को हम लोग तैयार करने। राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान पूरे देश में देखिए प्राथमिक शिक्षा के लिए तो बहुत सारे कार्यक्रम चले, जैसे हमने कहा चाहे आप पहले ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड ले लीजिए या आपने हमने कहा बी पी बी ई पी ले लीजिए, या जैसे और राज्य में लोक जुम्बिश चला, कहीं पर आंध्र प्रदेश में आंध्र प्रदेश बेसिक शिक्षा परियोजना चली, बिहार में बिहार एजुकेशन प्रोजेक्ट चला, इसी तरह से। लेकिन माध्यमिक शिक्षा में आज तक किसी का ध्यान नहीं गया था। माध्यमिक शिक्षा को और सुदृढ़ बनाने के लिए अब क्या हो रहा था, ड्रॉप आउट प्रारंभिक स्तर पे उसमें कम हो गया, लेकिन माध्यमिक स्तर पर ड्रॉप आउट बढ़ रहा था। बच्चों का जो ट्रांजिशन था प्राथमिक यानी कक्षा आठ से नौ में जाना तो हो रहा था, लेकिन नौ दस में ड्रॉप आउट कम हो रहा था। तो एक चुनौती थी कि माध्यमिक शिक्षा में भी अब किस तरह से इसका उत्थान किया जाए। तो इसके लिए भारत सरकार ने राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान की शुरुआत की। राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान प्रथम तया जो है केवल राजकीय विद्यालय में कक्षा नौ और दस तक संचालित किया गया। इसके साथ साथ अब ये भी कहा जाने लगा, क्योंकि जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति नाइनटीन एट्टी सिक्स थी उसने बहुत ज़्यादा जोर दिया था कि शिक्षा को आप व्यवसाय से भी जोड़ें, यानी बच्चा केवल डिग्री हासिल कर ले, बेरोजगारों की फौज तैयार कर ले या सरकारी नौकरी पर डिपेंड हो जाए, ऐसा न करें, बल्कि ऐसे स्किल भी शिक्षा में दे दिए जाएँ कि बच्चा स्वयं भी व्यवसाय की ओर लालायित हो। तो एक वोकेशनल एजुकेशन का प्रोग्राम एक जो व्यावसायिक शिक्षा है वो प्रारंभ किया गया। तो राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा के साथ साथ ये दूसरा प्रोग्राम ये कहा कि माध्यमिक स्तर पे व्यावसायिक शिक्षा कार्यक्रम चला जाए। यही दौर था जब शिक्षा को सार्वभौमिकता के रूप में देखा जाने लगा। तो ये कहा गया कि जो दिव्यांग बच्चे हैं, जिनको आज हम दिव्यांग कहते हैं, उस समय इनको विकलांग कहा जाता था। तो एक नई योजना I E D S S, integrated education for disabled as secondary stage, I E D S S, एक नई जो विकलांग बच्चे थे उनके लिए कि उनके लिए इंक्लूसिव एजुकेशन, यानी वो भी सामान्य बच्चों के साथ पढ़े, उनमें विभेदता न की जाए, तो आई ई डी एस एस की योजना भी प्रारंभ की गई। इसका भी हम लोगों ने प्लान किया। यही तब ये युग था, ये समय था जब कंप्यूटर आने वाला था। तो आईसीटी, जिसको आप इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, तो ये कार्यक्रम भी, तो चार कार्यक्रम हम लोग माध्यमिक स्तर पर संचालित कर रहे थे। राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान जो केवल विद्यालयों में कार्य करता था कक्षा नौ और दस में, इन कंप्यूटर के लिए आईसीटी जिसको मैंने कहा इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, तीसरा वोकेशनल एजुकेशन, चौथा आईईडीएस। इन चारों को भी हम लोगों ने संचालित करना शुरू किया। आ, ये कह सकते हैं कि बहुत आवश्यक नहीं है कि जिस कार्य को आप करते हैं वो कार्य में आप सफलता हों। आज हम भले वोकेशनल एजुकेशन के लिए हमने बहुत सारी कार्य योजनाएं हमने बना के भारत सरकार को दी, भारत सरकार ने भी वो हमको स्वीकृत किया, लेकिन कुछ ऐसी परिस्थितियां बन पाई कि आज भी हमारे जो व्यावसायिक शिक्षा कार्य वो तत्समय सुचारू रूप से हम लोग प्रारंभ नहीं कर पाए थे। लेकिन आज आईसीटी को के रूप में हम कह सकते हैं कि आज हमारे प्रदेश के हर विद्यालय में हम कह रहे हैं स्मार्ट क्लासरूम है। आज हम वर्चुअल क्लास की हम बात कर रहे हैं। आज हमारे पास कंप्यूटर के क्षेत्र में हम बहुत अग्रणी राज्यों में विद्यालय में जाते हैं, तो ये तत्समय की उपलब्धियां हैं। आई ई डी एस एस के रूप में हम कह सकते हैं कि हमारे प्रदेश में बहुत कम, अब जो जो स्कीम है जो सी आज के दिन में हम दिव्यांग बच्चे कहते हैं या C double children with special need के लिए बहुत सारे कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। हमने दो स्पेशल स्कूल उस समय हरिद्वार और पिथौरागढ़ में इसके लिए खोले थे। बालिका शिक्षा पर यहाँ पे बहुत ज़्यादा जोर दिया गया था। सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय उस समय खोले गए थे। जो शिक्षा से वंचित बच्चियाँ हैं उन बच्चों को शिक्षा की मुख्य धारा से कैसे जोड़ा जाए, वो ड्रॉप आउट ना हो, तो उस समय ये खास तौर से कस्तूरबा गांधी आवास जो आवासीय विद्यालय थे ये ऐसे विकास खंडों में जिनको शैक्षिक रूप से पिछड़े विकास खंड कहते थे। तो हमारे पास सर्व सर्व शिक्षा अभियान में दो तरह के, एक तो उन्नीस सौ इक्यानवे की जनगणना जब हमारे पास थी तो पूरे उत्तराखंड में उस समय इस तरह के अट्ठारह विकास खंड थे, और जब दो हज़ार एक की जनगणना में आए तो ये घट करके अट्ठारह से घट करके ये ग्यारह रह गए, तेरह रह गए, लेकिन विकासखंड बदल दिए गए। तो अब हमारे पास लगभग पूरे जो हैं हमारे उत्तराखंड में ये बीस विकासखंड हो गए थे जिनमें जिला राष्ट्रीय कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय थे। तो ये मैं कहूँगा कि जो तेरह विद्यालय थे उनको तो केंद्र सरकार मदद देती, लेकिन उत्तराखंड सरकार का एक विशेष प्रयास है, उनने कहा जहां भी ये हमारे कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय खुल गए इनको सरकार चलाएगी। तो आज जो हैं लगभग ये अट्ठाईस हमारे पास इस तरह के विद्यालय हैं जो कुछ तो राज्य सरकार चला रही है और कुछ आ, केंद्र सरकार उनको मदद दे रही। यही नहीं, सर्व शिक्षा अभियान में अब इसको एक्सपेक्ट, पहले कक्षा आठ तक थी सर्व शिक्षा अभियान में, राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान में इनमें कहा गया कि इनमें नाइन्थ और टेंथ की बालिकाएं भी इनमें नहीं, तो इनको कहा गया बालिका छात्रावास नाम से एक और नई स्कीम आ गई। तो बालिका छात्रावास के तहत जहां भी कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय केंद्र सरकार ने केवल उनको दिया जो दो हज़ार एक की जनगणना के आधार पर शैक्षिक रूप से पिछड़े विकासखंड थे। लेकिन उत्तराखंड सरकार ने कहा कि हमारे जितने भी बालिका कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय हैं अट्ठाईस जो हम औरों को जो है राज्य सरकार मदद करेगी। एक सार्थक पहल थी, शिक्षा के प्रति सरकार की जागरूकता थी और आज हमारे सारे जितने भी हमारे जो कस्तूरबा गांधी आवासीय विद्यालय वो कक्षा अब छः से लेकर के और बारह तक उनको अपग्रेड किया गया। तो हम लोगों ने ये भी कोशिश की कि शिक्षा के क्षेत्र में, बालिका शिक्षा के क्षेत्र में भी हमारा प्रदेश बाहर न रहे और आज हम देखते हैं पीछे न रहे कि आज हमारे पास जो जिसको आप कहते हैं जेंडर पैरिटी इंडेक्स एजुकेशन में जीपीआई जो कहलाता है वो लगभग एक पर है, यानी बालक और बालिका की शिक्षाएं जो हैं समान रूप से, और कई क्षेत्रों में हमारे पास बालिकाएं और भी आगे गई हैं। आज हमारे पास अब ये सब मिलकर के जितनी सारी स्कीम है ये सब मिलकर, चाहे वो जिला सर्व शिक्षा अभियान है, चाहे वो समग्र राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान रहा, ये सब, और इसके साथ साथ जो टीचर एजुकेशन जो शिक्षक शिक्षा के लिए किया जाता, इन सबको मिला करके एक रूप दिया गया, समग्र शिक्षा के रूप में हमको दिखता है। तो हमको दिखता है कि जो बहुत सारी गुणवत्ता के लिए जो यहाँ पे कार्य चलाएगी। मुझे आज भी याद है कि शुरुआती दौर में 2004-5 के दौर रहा होगा, हम लोगों ने उत्तराखंड में एक नई पहल की, तो उसको कहते हैं विद्यालय कोटिकरण, स्कूल मैपिंग के नाम से। स्कूल मैपिंग का असर ये था कि विद्यालय स्वयं ये आंकलन करे कि मेरे पास क्या-क्या सुविधाएं हैं, फिजिकल रूप से मेरे पास क्या-क्या है, मानवीय संसाधन मेरे पास क्या-क्या है, इनका उपयोग उपभोग करके मैं क्या-क्या प्रक्रियाएं कर रहा हूँ और मेरा परीक्षा फल क्या रहा। तो ये हर, हर छः महीने में विद्यालय कोटिकरण होता था। विद्यालयों को कोटि दी जाती थी कि ये ए कोटि के विद्यालय हैं, बी कोटि के, सी, ताकि विद्यालय स्वतः ये देखे एकेडमिक रूप में मुझे कहाँ पहुँचना है, कहाँ क्या मुझे मेहनत करनी है, और उसके रूप में बीच में प्रक्रिया छूट गई और हम लोगों से हमारी प्रक्रिया को औरों ने लिया, और आज वो जो है शाला सिद्धि के रूप में पूरे जो शाला सिद्धि जिसको आप स्व इवेल्युएशन ऑफ स्कूल कहते हैं, वो पूरे भारत सरकार, तो ये इसका जनक भी मुझे लगता है उत्तराखंड रहा है। यही नहीं, आज राष्ट्रीय नई जो शिक्षा नीति आई है उसमें इससे पहले जो सर्व शिक्षा अभियान में ये कहा गया है कि आरटीई जब से आए, राइट टू एजुकेशन जब से आया कि सभी बच्चों को अनिवार्य शिक्षा दे, उसमें कहा गया कि जो हमारे प्राथमिक जो प्राइवेट स्कूल्स हैं वो 25% शिक्षा से वंचित जो बच्चे हैं, यानी बिलो पॉवर्टी लाइन के बच्चों को शिक्षा देंगे, उसके लिए हम उनको फीस देंगे। हमने इसको सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत, मुझे पता है डॉक्टर भूपिंदर कौर जो है राज्य परियोजना निदेशक थी, उन्होंने पहल नाम से दो जिलों में इसको चलाया था कि उनको कहते हैं हम टोकन देंगे भाई, प्राइवेट स्कूलों को कहा कि भाई तुम हमारे बच्चों को पढ़ाओ और टोकन मनी है जो पढ़ाने खर्च वो हमने पहल नाम आज भी उसका पहल के नाम से हमने चलाई थी। जनपद देहरादून में चार विद्यालय थे और ऊधम सिंह, यानी जहाँ पे प्राइवेट स्कूल बहुत है। इसी तरह से आप देखते हैं कि जब हम वर्तमान में आज राष्ट्रीय शिक्षा नीति में कहा गया कि बैगलेस डे हो, टेन डेज जो है बैगलेस डे हो। हमारे यहाँ ऑलरेडी हमारे पास जो हमारी वर्तमान में निदेशक हैं सीमा जौनसारी मैम, उन्होंने प्रतिभा दिवस नाम से हर महीने हमारे यहाँ 2018 से चलता है कि प्रतिभा दिवस में हम लोग आ, उस दिन बैगलेस डे है, बच्चा स्कूल किताब कॉपी बैग नहीं लाता, बल्कि उस दिन जो कुछ उसने हफ्ते में पढ़ा है उसके आधारित क्रियाएं करता है, जो कुछ उसने सीखा है, और वो बैगलेस डे में बहुत सारी यानी बच्चे को जो है प्रतिभा दिवस में बहुत सारी चीज़ें उसको मिलती है। हमारे यहाँ आपने देखा होगा कि एक नई चीज़ चली थी, उसको कहते हैं मिशन कोशिश। मिशन कोशिश का से था कि बच्चा नए शैक्षिक सत्र में जब जाता है तो ऐसा ना हो कि वो एकदम से आ, अपने आप को किनारा समझ, बल्कि पिछली कक्षा में कैसे ऐसे कोई संबोध जो उसको नहीं समझ में आए थे, जिनको दक्ष नहीं हो पाया था, उनको नए रूप से यहाँ पे शिक्षक उनकी वो करे, और पूरे अप्रैल से लेकर के और जून तक हम लोग मिशन कोशिश कार्यक्रम चलाते हैं। ये मिशन कोशिश कार्यक्रम आज इसको पूरे देश ने इसको अडॉप्ट किया है, ये खुशी की बात हमारे लिए। और मैं आपको बताऊं कि मिशन कोशिश का इतना गहरा प्रभाव जब कोविड का कार्य का, वो आया। तो मिशन कोशिश के अंतर्गत हमने एक रिफर्बिश्ड करिकुलम करके बनाया, यानी ऐसा करिकुलम उसमें एक, क्योंकि दो साल तक बच्चे स्कूल गया नहीं तो वो दो साल तो उसका छूट गया है, तो उन दो सालों को आगे आने वाले सालों में किस तरह कवर करें, एक निर्धारित पाठ्यक्रम उत्तराखंड एस सी ई आर टी ने तैयार किया है। तो ये मिशन कोशिश जैसे कार्यक्रम हमारे यहाँ चले। आज हम जब राष्ट्रीय शिक्षा नीति की बात करते हैं, राष्ट्रीय शिक्षा नीति बीस बीस हम लोग तैयार कर रहे हैं। राष्ट्रीय शिक्षा नीति में कहा गया है कि आ, लोकल जो भाषा है, स्थानीय भाषा में कक्षा आठ तक बच्चे की हम लोग लोक भाषा में हम लोग पढ़ाई करें। मैं बताना चाहूँगा कि इससे पहले भी राष्ट्रीय शिक्षा नीति तो आज, इससे पहले हमारे जो जिला शिक्षा प्रशिक्षण संस्थान थे उनको उन्होंने अपनी जो लोकल भाषाएं, यानी पिथौरागढ़ में जैसे कहें तो वहाँ पे रंग भाषा है जो विलुप्त के कगार पर है, या हम उत्तरकाशी में कहते हैं वहाँ पे बंगानी भाषा है, या हम चमोली और उत्तर उत्तरकाशी में भी वहाँ भोटिया जो भाषाएँ हैं, हम देहरादून में कहें तो ये जो हमारी जौनसारी भाषा, इस तरह तमाम तरह की जो लोक भाषाएं, इन लोक भाषाओं को डाइट नहीं, इनमें साहित्य तैयार करना पहले ही प्रारंभ कर कि हमारी भाषाओं से बच्चे परिचित हो सकें। और आज जो जब NEP में आया तो हम समझते हैं कि लोक भाषा उत्सव के रूप में तमाम तरह की भाषाओं का संरक्षण हम लोग कर रहे हैं। हम लोगों ने NEP में, क्योंकि अब बहुत सारी चीज़ें हो गई, मैं CMAT में आ, वर्तमान में हूँ प्रोफेशनल प्रोफेशनल पद। मैंने इससे पहले भी जब CMAT स्थापित हो रहा था, ये बात है दो हज़ार छह की, बीच में थोड़ा सा मैं आपको बता दूं, CMAT दो हज़ार छह में जब मैं सर्व शिक्षा अभियान से आ, वो चल रहा था तो मेरा मैं प्रतिनियुक्ति पे वहाँ पे था, तो मैं प्रतिनियुक्ति से बाहर आया तो उस समय तत्समय नम्रता कुमार राज्य परियोजना, उन्होंने कहा भाई एक नई चीज़ आई है, CMAT की स्थापना की, यानी ये CMAT है क्या, state institute of education management and training. तो उन्होंने कहा भाई बिष्ट जी अब आप जो है CMAT को CMAT में चलते हैं। तो मुझे जूनियर प्रोफेशनल के रूप में मैं और मेरे साथ में डॉक्टर मदन उनियाल जी पहले CMAT में जूनियर प्रोफेशनल रूप में हम लोग यहाँ पे आए। तो CMAT की स्थापना के लिए हमने सहजधारा रोड पर शिव गिरधर निकुंज को लिया। एक बड़ी चुनौती थी, तीन करोड़ रुपया भारत सरकार ने दिया था कि इसमें बिल्डिंग बनाइए, CMAT तैयार कीजिए। तीन करोड़ में बिल्डिंग बनना बहुत आसान नहीं था, ये लगभग चलता रहा, लेकिन CMAT हमने स्थापित कर दिया था। CMAT केवल सर्व शिक्षा अभियान के कार्य कर रहा था। तत्पश्चात जो आज वर्तमान में हमारे पास प्रमुख सचिव हैं लोक निर्माण विभाग, और वो समय हमारे पास राज्य परियोजना निदेशक थे, उन्होंने अपने ये एक उदाहरण पेश किया और उन्होंने CMAT की स्थापना जहाँ पे आज पूरा निदेशालय है, उन्होंने CMAT वहाँ पे बनाया था। तो उस CMAT में जब हम लोग आए तो CMAT ने भी एक नई जर्नी तैयार की, क्योंकि CMAT का हमारे पास जब यहाँ पे केवल आज तक एक बैच आया जिसको हम डिप्टी एजुकेशन ऑफिसर्स जो हमारे उप शिक्षा अधिकारी हैं, ये पीसी राज्य लोक सेवा जो सिविल सेवा उसके द्वारा हमारे पास लगभग एक सौ कुछ लोगों का यहाँ पे बैच आया था। तो इस बैच को पूरा एक महीने ट्रेन करना, आदमी तो सीधा बीएससी बीएड करने के बाद आपने सिविल सेवा पास की और यहाँ गए, लेकिन वो शिक्षा को कैसे जाने, तो इस पूरे उसको बैच को जो है ट्रेंड किया है, अभिमुखीकरण जो किया है इसका CMAT नहीं किया है। तो CMAT की स्थापना जैसे मैंने बताया एक चुनौतीपूर्ण कार्य था और इस कार्य को पूरा किया तत्कालीन जो हमारे राज्य परियोजना निदेशक थे श्री आर के सुधांशु जी, जो वर्तमान में प्रमुख सचिव हैं उत्तराखंड शासन में, और उनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। आ, मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि सब जितना मैंने इंस्टीट्यूशनल डेवलपमेंट की बात की है, ये इतने आसानी से नहीं होता है। संस्थागत विकास तब होता है जब आदमी का अपना पर्सनल डेवलपमेंट भी होता है। ख़ास तौर से मैंने इस पूरी यात्रा में बहुत कुछ सीखा है। जब मैंने जैसे बताया कि जब मैं विद्यालय से निकला था शिक्षक बनने के बाद, और शिक्षक के पश्चात जो मेरा कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम, जैसे पहला जो राज्य विज्ञान संस्थान जो मेरा पहला एक्सपोजर था इलाहाबाद में हुआ। तत्पश्चात मैं जब राज्य परियोजना कार्यालय में आया तो मुझे एक सौभाग्य प्राप्त हुआ कि मैंने देश के सबसे प्रतिष्ठित जो प्रब-, शैक्षिक प्रबंधन संस्थान है नीपा के नाम से जो जाना जाता है, वहाँ पे मैंने एक छः माह का, तब अब तो एक वर्ष का हो गया, लेकिन उस समय छः माह का जो डिप्लोमा कोर्स था, diploma in education planning and administration, वो किया। और ये एक ऐसा कोर्स है, मैं चाहता हूँ कि मैं आप सबसे कहना चाहूँगा, चाहे वो शैक्षिक प्रशासक है, आप एक शिक्षक हैं, आप शिक्षा के क्षेत्र में कहीं भी काम करते हैं तो आपको ये, ये कोर्स और इसका कंटेंट ज़रूर देखना चाहिए। तत्पश्चात मुझे ये भी सौभाग्य प्राप्त हुआ कि जो उस समय ए टी आई में नैनीताल या जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो पर्सनल डिपार्टमेंट है जो आप करता है, तो उसमें मैंने डी टी एस जो डायरेक्ट ट्रेनर स्किल्स हैं, डी ओ टी जो डिज़ाइन ऑफ ट्रेनिंग है, M O T monitoring of training है, या जिसको आप टी ओ टी जो ट्रेनर ऑफ ट्रेनीज है, इस तरह के तमाम तरह के कोर्सेज जो छोटे-छोटे कोर्सेज हैं, क्रैश कोर्सेज जिनको आप कहते हैं, जो एक ट्रेनर के लिए बहुत ज़रूरी है, वो मैंने प्राप्त किए हैं। मैंने स्कूल लीडरशिप डेवलपमेंट प्रोग्राम जो आज हम CMAT dehradun ये करता है कि एक माह का पूरा देश का अकेला CMAT है जो अपने बलबूते जो एन सी एस एल ने डेवलप किया हुआ एक माह का जो प्रशिक्षण कार्यक्रम है प्रधानाचार्यों के लिए, प्रधानाध्यापकों के लिए उसको संचालित करता है। तो एक महीने का जो कोर्स है ये हमने प्राप्त किया। इसके साथ साथ मुझे ये भी सौभाग्य प्राप्त हुआ है कि मैं जब आ, मैं कह रहा था आपको एन आई ई आर जो लाल बहादुर शास्त्री नेशनल एकेडमी मसूरी में है, वो एन आई ई आर ने एक रिसर्च हमने जम्मू और कश्मीर तब एक राज्य हुआ करता था उस पर हमने की थी। वहाँ की जो जनजातियाँ, अनुसूचित जनजातियाँ, तीन खास प्रमुख जनजातियाँ हैं, गद्दी, गुज्जर और बकराल। तो इन गद्दी, गुज्जर और बकराल की एक पूरी स्टडी हम लोगों ने जे एंड के की कि इनका क्या रहन सहन है, किस तरह से इनका शैक्षिक परिदृश्य को बढ़ाया जा सकता है, उसमें मैं सहभागी रहा। और मेरे साथ में तत्कालीन प्रोफेसर एस एम आई जैदी जो हेड ऑफ डिपार्टमेंट थे नीपा की, और प्रोफेसर वशिष्ठ जो एन सी ई आर टी में उसमें प्रारंभिक शिक्षा विभाग के हेड ऑफ डिपार्टमेंट थे। तो इतने सीनियर और इतने जागरूक लोगों के साथ आ, मुझे काम करने का अवसर प्राप्त हुआ। मुझे ये भी अवसर प्राप्त हुआ कि अजीम प्रेमजी फाउंडेशन जो विश्वविद्यालय है इस उत्तराखंड में आज अजीम प्रेमजी फाउंडेशन या पूरे देश में ये कह सकते हैं कि अजीम प्रेमजी फाउंडेशन बेहतर रूप से कार्य कर रहा है। यहाँ पे जो हमने पहले कार्य सर्वप्रथम जब अजीम प्रेमजी फाउंडेशन ने किया था तो पहला कार्य था लर्निंग गारंटी प्रोग्राम, एलजीपी के नाम से जो जाना जाता था। लर्निंग गारंटी प्रोग्राम एक ऐसा कार्यक्रम था जिसने पहली बार कहा कि विद्यालय शैक्षिक रूप से कैसे सुदृढ़ हो सकते हैं। मैं खुद कहूँ कि मैं लर्निंग गारंटी स्कूल बनना चाहता हूँ, ये कार्य हमने शुरू किया था। विद्यालयों में कंप्यूटर प्रोग्राम, आज तो कंप्यूटर एक जनरल आम आवश्यकता है, लेकिन उस समय कंप्यूटर एडेड लर्निंग प्रोग्राम जो कैल्प के नाम से जाना जाता था वो हमने यहाँ पे शुरू करवाया था। और उसमें भी उसी के द्वारा मैंने भी जो कुछ सीखा है कंप्यूटर के रूप में जो चीज़ें सीखी हैं। तो एक छोटी सी एक जो मेरी वो रही है, मुझे ये भी सौभाग्य प्राप्त हुआ कि मैंने अपना जो मेरा पीएचडी है वो मैंने एक ऐसे विषय पे किया हुआ इन्वायरमेंटल साइंस पर। आप कहेंगे मेरा बड़ा डाइवर्सिफाई रहा, मैं मैथमेटिक्स का विद्यार्थी रहा हूँ, एमएस, फिर मैंने एमई एजुकेशन किया, मैंने बीएड किया, उसके बाद मैंने एमई एजुकेशन से किया और एमई राजनीति शास्त्र से करने के बाद मैंने पीएचडी जो किया वो किया है। आ, मैं ऐसी जगह से आता हूँ, चमोली जनपद, जो चिपको आंदोलन के जननी के रूप में जाना जाता है, रेणी एक जो गांव है। और मेरी जो दादी थी, क्योंकि पूरा इलाका तत्समय जो दसोली ग्राम स्वराज्य मंडल है, पद्म भूषण श्री चंडी प्रसाद भट्ट जी जो हमारे गांव के निकट के गांव के रहने वाले, तो उन्होंने छोटे छोटे महिला मंगल दल बनाए थे। और हमारे गांव में भी, जो मेरा गांव वन क्षेत्र को बचाने के लिए चिपको आंदोलन समय चला था। तो मेरा जो अपना पूरा थीसिस है वो है हिमालयी क्षेत्र में पर्यावरणीय आंदोलन, उसमें चिपको आंदोलन प्रमुख है ही। इसके अलावा चाहे आप ये कहें टिहरी में एक जो ढंडक नाम से जिसको जाना जाता है, ये जो यहाँ पे हुआ था। और उसके अलावा शराबबंदी का आंदोलन या कुली बेगार प्रथाएं, इनमें जितनी भी सामाजिक आंदोलन पे मेरा पीएचडी रहा है। और उनमें मैं पहली बार स्वर्गीय श्री सुंदरलाल बहुगुणा जी से भी मैं उनसे उनके सिलियारा आश्रम में जब चिपको आंदोलन के टाइम पे गया तो वहाँ मिला था। और बड़ा बहुत सारी चीज़ें, दो दिन मैं केवल एक दिन के लिए गया था, लेकिन दो दिन उन्होंने मुझे अपने पास रखा था और समझाया था कि किस तरह से सामाजिक, केवल उन्हें चिपको की बात नहीं, सामाजिक आंदोलन किस तरह से बढ़ते हैं। तो मुझे लगता है कि एक आदमी को एक परफेक्ट परफेक्शन तो नहीं कह सकते, लेकिन एक अपने जीवन में कुछ आगे बढ़ने के लिए इस तरह के अपने कैरियर की जो अपॉर्चुनिटीज होती हैं, चाहे वो शैक्षिक के रूप में हो। और दूसरा मैं ये कहता हूँ कि आदमी के लिए अपार संभावनाएं हैं। आप पोस्ट के रूप में नहीं, मैं एक सामान्य सा शिक्षक रहा और आज मैं ये कह सकता हूँ कि इस राष्ट्र का कोई राज्य ऐसा नहीं है जहाँ मुझे जाने का सौभाग्य प्राप्त ना हो। इस उत्तराखंड का बहुत कम विद्यालय ऐसे होंगे जहाँ तक मैंने पहुँच पाया हूँ। इसी से मैंने बहुत कुछ सीखा है। मैं ये भी कहना चाहूँगा कि शिक्षक होते हुए पढ़ाना बहुत आसान काम है, लेकिन सिखाना बड़ा मुश्किल काम है। बच्चों के लिए यह है कि पढ़ना लिखना बहुत आसान है, लेकिन सीखना बड़ा कठिन है। हमारा उद्देश्य केवल परीक्षा पर न रहे, हम बच्चे को केवल पढ़ाएं और लिखाएं नहीं, बल्कि उसको सिखाएं और शिक्षा का जो मूल उद्देश्य है उसको पूरा करें। मैं आप सबसे ये आशा करता हूँ कि जो इतनी सारी जो मेरी जीवन यात्रा है, हो सके आप सबके किसी के लिए कोई प्रेरणादायक, प्रेरणा स्पर्शी ये बन सके। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।